तो, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो एक बार फिर मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel the Indians ज्ञान में, तो जहां पे मैं आपके लिए लेके आता रहता हूं U A E और गल्फ़ रीजन से जुड़ी सारी जॉब वैकेंसियां डेली बेसिस पे, और जितने भी बड़े अपडेट्स होते हैं या न्यूज़ होते हैं या कोई visa related, immigration related changes होते हैं U A E में, उसकी अपडेट मैं आपको देता रहता हूं। तो आज बात करेंगे एक नई जॉब वैकेंसी को लेके जो निकल के आई है मैकडोनल्ड की तरफ से। तो डिटेल्स में जानेंगे कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, जॉब टाइमिंग क्या होगी, आपकी सैलरी क्या होगी, क्या आप पार्ट टाइम भी कर सकते हैं, क्या आप अपने होम कंट्री से भी अप्लाई कर सकते हैं, और जो लोग यहाँ पे हैं वो लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं, टोटल प्रोसेस क्या है और बेनिफिट क्या होने वाली है मैकडोनल्ड की जॉब की वैकेंसी में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, फुल डिटेल्स में बात करेंगे और कोशिश करूँगा कि उसके मैकडोनल्ड के कैरियर पेज से आपको टोटल डिटेल्स दे सकूँ। अगर मैकडोनल्ड की जॉब वैकेंसी की बात करें उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि U A E में अभी क्या सिचुएशन है। आप U A E में सिचुएशन देख सकते हैं कि पूरा धुंध हुआ है। ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए होता है कि यहाँ गर्मियों के दिनों में सैंडस्टॉर्म आते हैं। सैंडस्टॉर्म मतलब रेत से बड़े बड़े बवंडर उठते हैं। जैसे कि यहाँ रेगिस्तान है तो बहुत बड़े बड़े बवंडर उठते हैं और जब शहर की तरफ आते हैं तो पूरा शहर एकदम मतलब धुंध में, धूल के कणों में दब जाता है, विजिबिलिटी कम हो जाती है। तो खैर जब आप यहाँ रहने लगेंगे, जॉब करने लगेंगे तो उसकी एक्सपीरियंस, उसका भी एक्सपीरियंस आप कर सकते हैं। तो अभी बात करते हैं मैकडोनल्ड की जॉब वैकेंसी को लेके। जॉब वैकेंसी जो निकल के आई है वो बाइक राइडर के लिए आई है और रेस्टोरेंट स्टाफ के लिए आई है, सर्विस के लिए आई है और तीन चार चीज़ों पे जॉब वैकेंसी आई है, जैसे कि उस कैरियर पेज से मैं आपको स्क्रीनशॉट के माध्यम से दिखा भी रहा हूँ। तो बात करते हैं इसमें आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। मैकडोनल्ड ने जो अनाउंसमेंट किया है वो दो तरह से किया है। जो लोग U A E में रह रहे हैं और ऑलरेडी एक जॉब कर रहे हैं वो भी उसमें पार्ट टाइम जॉब कर सकते हैं, चार घंटे पाँच घंटे की ड्यूटी। ये एक बेस्ट ऑप्शन ऑफ ऑप्शन है उनके लिए जिनके पास टाइम बच जाता है और वो और पैसा कमाना चाहते हैं तो और एलिजिबल हैं, वो कर सकते हैं, तो उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है मैकडोनल्ड में। रेस्टोरेंट का आप वर्क कर सकते हैं part time, as a part time. तो ये एक अलग ही लेवल का बेस्ट ऑप्शन निकल के आता है। जो लोग एक्स्ट्रा इनकम करना चाहते हैं, उनके पास टाइम बचता है, वो लोग ज़्यादा इसको ट्राई करें। दूसरी बात, अब फुल टाइम के लिए कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं? तो फुल टाइम के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस के साथ साथ आपकी इंग्लिश बहुत ही अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि टोटल डिपेंड करता है कस्टमर सर्विस। इसमें कस्टमर सर्विस मस्ट है, इस वजह से आपको इंग्लिश बहुत अच्छी होनी चाहिए। ये डिटेल्स है, डिटेल्स मीन्स इंग्लिश आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। दूसरी बात, एक्सपीरियंस में क्या होना चाहिए? एक्सपीरियंस में आपका अगर हॉस्पिटलिटी लाइन का यानी होटल या रेस्टोरेंट का एक्सपीरियंस है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर नहीं भी है तो आपकी कस्टमर सर्विस में एक्सपीरियंस होना चाहिए। एक्सपीरियंस किसी भी फील्ड में हो, जहां कस्टमर को सर्व किया जाए, या तो कॉल पे या फेस टू फेस, वो एक्सपीरियंस कस्टमर सर्विस में ही आता है। वो एक्सपीरियंस इसमें भी वर्क कर जाएगा आपका। और इंग्लिश तो आपकी अच्छी होनी ही चाहिए। और उसके बावजूद सैलरी की बात करें तो सैलरी इसमें बहुत ही अच्छी है। मतलब आप पार्ट टाइम भी करते हैं तो दो हज़ार दिरहम, दो हज़ार दिरहम मतलब चालीस हज़ार इंडियन रुपीज़, बयालीस हज़ार, चालीस बयालीस हज़ार के आसपास आपको मिल रहा है। क्या प्रॉब्लम है? चार से पाँच घंटे की ड्यूटी में आपको चालीस बयालीस हज़ार दे रही है मैकडोनल्ड। लेकिन उसी हिसाब से आपकी आपसे वो रिक्वायरमेंट करेगी, एक्सपीरियंस का, कस्टमर सर्विस का और आपके इंग्लिश फ्लुएंटी का। और बात करते हैं वो लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं जो अपने होम कंट्री में हैं, उनके लिए भी ये ऑप्शन दिया है। आप अगर अपने होम कंट्री से अप्लाई करना चाहते हैं और अपने होम कंट्री से अप्लाई करते हैं तो पॉसिबिलिटी कम होती है। अगर आप मैकडोनल्ड्स के थ्रू करते हैं, उसके कैरियर पेज से करते हैं। आपको अगर अपने होम कंट्री में आ, क्या नाम है, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा पे आना हो तो किसी वेंडर को पकड़ें, उससे अपना एम्प्लॉयमेंट या एंट्री परमिट लगाएं। या तो अगर पॉसिबिलिटी है आप Visit Visa पे आ सकते हैं। अब Visit Visa में क्या क्या चेंजेस हुई हैं, कैसे आपको Visit Visa अब मिलेगा, जो नया वीज़ा नियम आया है, जो नया वीज़ा सिस्टम आया है, उस पर मैंने already separate video, full details video बना के रखा है, आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। बाकी डिटेल्स में अगर उस उस वीज़ा रिलेटेड डिटेल्स वीडियो देखना है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं कि कैसे आपको अभी की डेट में वीज़ा Visit Visa मिलेगा। Visit Visa मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे लोग बहुत अवेलेबल हैं। तो आपके लिए अपॉर्चुनिटी आपके होम कंट्री में या तो वेंडर के थ्रू मिल सकती है, या तो आप Visit Visa पे यहाँ हो और आपका एक्सपीरियंस हो तो आपके लिए मैकडोनल्ड्स में वो जॉब मिल सकती है और मैकडोनल्ड्स आपका वीज़ा प्रोसेस कर सकता है। जो लोग फ्रेशर हैं, फ्रेशर लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो फ्रेशर लोगों के, के लिए ऑप्शन थोड़ा कम बचता है, परसेंटेज चांस बहुत कम रहता है, इसलिए क्योंकि एक्सपीरियंस लोग ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं, तो इसलिए फ्रेशर लोगों के लिए चांस थोड़ा कम होता है। लेकिन वो लोग ट्राई कर सकते हैं अगर उनकी स्किल्स अच्छी है और उनका इस इंग्लिश अच्छा है। डिपेंड करता है उनके इंटरव्यू पे, वो इंटरव्यू अगर क्रैक करते हैं तो उनके लिए बेस्ट ऑप्शन होता है। और सैलरी सेम रखी जाती है as a experience, as a fresher, depend करता है आप किस पोजीशन पे लगे हैं। यहाँ ये चीज़ यूएई में आपको बहुत अच्छी मिलती है कि कोई स्विच करके कंपनी आया है, कंपनी में दूसरी कंपनी में से दूसरी कंपनी में आया है और जॉब प्रोफाइल उसका भी सेम है और आप फ्रेशर हैं, आपका भी जॉब प्रोफाइल सेम है, तो दोनों की सैलरी सेम रखी जाती है।
डिफरेंसेस नहीं किए जाते हैं। तो ये आपके फ्रेशर के लिए बेस्ट ऑफ पॉइंट होता है कि वो अगर किसी जॉब में जाते हैं और उनका कहीं सिलेक्शन होता है और कोई एक्सपीरियंस बंदा है तो दोनों की सैलरी सेम होती है, क्योंकि वो एक्सपीरियंस बंदा है तो उसके इंटरव्यू थोड़ा सा कम और आप इंटरव्यू के दम पे अपने क्वालिफिकेशन, अपने स्किल्स के दम पे उस जॉब को पाए हो, इसलिए दोनों लोगों की सैलरी इक्विवेलेंट रखी जाती है। और हॉस्पिटलिटी लाइन में या रेस्टोरेंट लाइन में या कस्टमर सर्विस लाइन में जॉब करने का बेनिफिट क्या होता है? बेनिफिट ये होता है कि जब आप पर्सन टू पर्सन इंटरेक्ट करते हैं तो आपका एक्सपीरियंस, कम्युनिकेशन, हर सारी चीज़ें मतलब इंक्रीज होती हैं, तो बेस्ट ऑप्शन होता है। तो ओवरऑल डिटेल्स यही थी। उम्मीद है आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी और समझ में आ गई होंगी। इसके बाद भी अगर इसी जॉब या गल्फ़ जॉब या UAE जॉब से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या कोई भी डाउट वीज़ा इमिग्रेशन से रिलेटेड आपको अगर रहता है तो आप मुझे डायरेक्ट व्हाट्सअप कर सकते हैं, नंबर मैंने दे रखा है, या कमेंट कर सकते हैं और उसका रिलेवेंट जवाब मैं आपको दे देता हूं। अगर मेरे को भी नहीं मालूम रहता है तो मैं उससे रिसर्च करके, सर्च करके, चीज़ें जानकारी लेके फिर आपको बता देता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अपने आप को और अपनी एलिजिबिलिटी और अपने एक्सपीरियंस को देख के अप्लाई करें और कोई दिक्कत नहीं होती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, आसानी से जॉब मिल जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।